Hello friends, creative Sarita channel में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है फ्रेंड्स। तो आज मैं आप सबके लिए toran पट्टी डिज़ाइन लेके आया हूँ। देख सकते हैं मैंने एक कलर में बनाया है और बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही प्यारा सा toran पट्टी है और बहुत ही कम समय में बनता है फ्रेंड्स। बहुत ही जल्दी ये बनके तैयार हो जाता है। आप देख सकते हैं बहुत ही प्यारा सा toran पट्टी है। आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर अच्छा लगे तो दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा। और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन बटन ज़रूर दबाइएगा फ्रेंड्स, उससे मेरे आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके। आगे बढ़ने से पहले फ्रेंड्स वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बनाएंगे चैन। तो इस तरह बनाना है फ्रेंड्स। एक चैन देखिए हमने बनाया है, इसी तरह से और बनाएंगे। ये देखिए दो तीन चार, तो यहाँ पे चार चैन बनाएंगे और फिर हम ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। तो दो राउंड देखिए धागा ऐसे लपेटेंगे क्रोशिया में। इसके फर्स्ट वाले फंदे में से धागा निकालते हुए दो दो फंदा इसको बंद करना है। ट्रिपल क्रोशिया है एक साइड का बन गया, बीच में गोला हो गया। यहाँ पे एक चेन करके गोले के अंदर बनाएंगे सिंगल क्रोशिया, एक सिंगल क्रोशिया, दो तीन चार और ये पाँच। तो इसमें पाँच सिंगल क्रोशिया तैयार करना है। यहाँ पे बनाएंगे एक चेन। अब गोले के अंदर फ्रेंड्स यहाँ से देखिए धागे को निकालते हुए और इसको बंद करेंगे इस तरह से। बंद करने के बाद धागा थोड़ा सा खींच के क्रोशिया में रखेंगे, फिर उसी तरह से दूसरा धागा निकालेंगे। ये देखिए इस तरह से फिर धागा में क्रोशिया में रखना है। फिर यहाँ पे देखिए धागे को निकालते हुए बंद करके फिर धागा में क्रोशिया में रखना है। तो इसी तरह से इसमें नौ फंदे निकालेंगे फ्रेंड्स, क्योंकि स्टार्टिंग में एक फंदा हमारा क्रोशिया में रहता है, उसको लेके दस फंदे हो जाएंगे। तो यहाँ पे मैं धागा निकाल ले रही हूँ। और फ्रेंड्स वीडियो को आप पूरा देखिएगा, स्किप करके नहीं देखिएगा, नहीं तो डिज़ाइन समझ नहीं पाएंगे और बनाने में आपको दिक्कत होगी, इसीलिए वीडियो को आप पूरा देखिएगा। तो देखिए फ्रेंड्स क्रोशिया में दस फंदे हैं। अब इसको हम बंद करेंगे। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स जो इसका फर्स्ट वाला फंदा है इसमें हम एक चैन बनाएंगे और इसको अब बंद करेंगे इस तरह से। देखिए एक फंदा हमने इसके अंदर रखा, बंद किया, फिर इसके अंदर एक फंदा रख के इसको बंद करेंगे। एक एक बंद करते हुए ये सारे फंदे हम बंद कर लेंगे। तो इसको ज़्यादा टाइट नहीं बंद करना है, थोड़ा सा ढीला ही रख के इसको बंद करना है।
तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह मैंने इसको लास्ट तक ये बंद कर लिया है। और इसके आगे पांच चेन बनाना है फ्रेंड्स, तो बंद करते हुए पांच चेन हम बनाएंगे। और चेन मैं यहाँ पे टाइट बना रही हूँ, अगर आप ढीला बनाएं तो इसमें तीन या चार चेन ले सकते हैं। और यहाँ पे जो इसका फर्स्ट फंदा है फ्रेंड्स, इसके अंदर बनाएंगे सिंगल क्रोशिया। इस तरह से फर्स्ट फंदे में एक हमने बनाया, एक और बनाएंगे। ये देखिए फर्स्ट वाले फंदे में हमने दो सिंगल क्रोशिया बनाया, फिर उसके आगे नेक्स्ट वाले फंदे में दो सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, नेक्स्ट वाले फंदे में दो सिंगल क्रोशिया, एक एक फंदे में दो दो सिंगल क्रोशिया तैयार करना है। तो इसी तरह आगे तक मैं बना ले रही हूँ। तो फ्रेंड्स ये देखिए लाइन हमने कंप्लीट कर लिया है। सभी फंदों में हमने दो दो सिंगल क्रोशिया तैयार किया है, इस तरह से बनेगा। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, पहले तो एक चैन बनाएंगे, अब इसको पलटेंगे, दूसरे साइड कर लेना है इस तरह से। और यहाँ पे देखिए नेक्स्ट वाले फंदे में यहाँ से फिर बंद करते हुए धागे को क्रोशिया में रखना है इस तरह से। ये देखिए नेक्स्ट वाले फंदे में से फिर धागा निकाल के इसको बंद करके फिर धागा में क्रोशिया में रखना है, थोड़ा सा खींच के धागे को रखना है इस तरह से, थोड़ी बड़ी साइज का रहे तो एक एक फंदे में से इस तरह से धागा निकालेंगे और इसमें टोटल दस फंदे में निकाल लेने हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे दस फंदे क्रोशिया में निकाल लिए हैं, ये देख सकते हैं आप। अब इसको बंद करेंगे। पहले तो फर्स्ट वाला जो फंदा है इसमें एक चेन बनाएंगे और इसको बंद करते हुए इसके अंदर फंदे को रखना है इस तरह से। ये देखिए फ्रेंड्स, एक एक फंदे को रखते हुए इसको बंद करना है। तो इसी तरह से ये सारे फंदों को बंद कर लेना है।
तो देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे बंद कर लिया है और बंद करते हुए यहाँ पे हम पांच चेन तैयार करेंगे और ये छोटा गोला बंद करते हुए सिंगल क्रोशिया तैयार करेंगे। एक फंदे में दो सिंगल क्रोशिया तैयार करना है इस तरह से, और नेक्स्ट वाले फंदे में दो सिंगल क्रोशिया। और ये जो छोटा गोला बनता है किनारे पे फ्रेंड्स, अगर आप पट्टी में बॉर्डर बनाना चाहते हैं तो इसी गोले में आप छः सात डबल क्रोशिया तैयार करके इसका बॉर्डर बना सकते हैं। और फ्रेंड्स, अगर पट्टी की चौड़ाई आपको कम करनी है तो आप इसमें से छः या सात फंदे निकाल के इसको बनाइए, इसकी चौड़ाई कम हो जाएगी। मैंने दस फंदे में इसको बनाया है क्योंकि मुझे बॉर्डर नहीं बनाना था, इसीलिए मैंने इसको दस फंदे में बनाया ताकि थोड़ी पट्टी चौड़ी रहे। तो आप अपने हिसाब से बनाइएगा। और मैं इसको लास्ट तक देखिए यहाँ पे बंद कर ले रही हूँ, सिंगल क्रोशिया बना ले रही हूँ एक एक फंदे में करके। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, ये दूसरा लाइन यहाँ कंप्लीट हो गया है। ये देखिए इस तरह से बनेगा, बहुत ही खूबसूरत डिजाइन बनेगा फ्रेंड्स। आप इसको ज़रूर बनाइए, बहुत ही जल्दी बनेगा, समय भी नहीं लगता और बनाने में बहुत अच्छा लगता है इसको। और यहाँ पे देखिए नेक्स्ट वाले फंदे में से धागे को निकालना है, इसको बंद करते हुए इस तरह से थोड़ा सा खींचेंगे। नेक्स्ट वाले फंदे में धागा निकाल के फिर क्रोशिया में लेंगे। तो इसी तरह से फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए एक एक फंदे में से धागे को निकाल के क्रोशिया में लेना है। तो दस फंदे हम इसमें निकालेंगे। तो धागा मैंने यहाँ पे निकाल लिया है, दस फंदे हैं। और इसके आगे पहले एक चैन बनाएंगे और इसको बंद करते हुए एक एक फंदा रख के इसको बंद करना है। इसी तरह से सारे फंदे को बंद कर लेंगे। और इसके आगे बंद करते हुए पांच चैन तैयार करेंगे। यहाँ पे छोटा गोला बन जाएगा किनारे पे। और यहाँ पे देखिए दो सिंगल क्रोशिया तैयार करेंगे। नेक्स्ट वाले फंदे में दो सिंगल क्रोशिया। और इसमें उल्टा सीधा नहीं रहेगा फ्रेंड्स, ये दोनों साइड से एक ही जैसा दिखेगा क्योंकि ये डिजाइन जो है दोनों तरफ बन रहा है, दोनों साइड से, तो एक ही जैसा रहेगा। और यहाँ पे एक एक फंदे में दो दो सिंगल क्रोशिया मैं लास्ट तक बना ले रही हूँ।
तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा तीसरा लाइन कंप्लीट हो गया है। इसी तरह से हम इसको और बड़ा बना लेंगे। यहाँ पे खींचेंगे इस तरह से तो इसमें फैलेगा नहीं। तो आगे बना ले रहे हैं। तो फ्रेंड्स देखिए मैंने इसको और बड़ा बना लिया है। आप अपने दरवाजे के बराबर बनाएं, जितनी इसकी लंबाई आपको रखनी हो उतना बड़ा बनाएं। और इसके आगे अब लास्ट में हमें इसको गोला एक तैयार करना है, जैसे स्टार्टिंग में हमने बनाया था। तो यहाँ पे मैं चार चैन बना ले रही हूँ पहले। ये देखिए फ्रेंड्स, चार चैन बनाने के बाद यहाँ से देखिए एक दो तीन चार, पाँचवें वाले फंदे में यहाँ पे इसको ला के बंद करना है। ये जो हमने चैन बनाया है इसी के फंदे में इसको बंद कर देंगे। बंद करने के बाद देखिए जो चैन है इसमें बनाएंगे सिंगल क्रोशिया। तो यहाँ पे पांच सिंगल क्रोशिया हम तैयार कर लेंगे। अगर आप और बनाना चाहते हैं तो इसमें और बना सकते हैं फ्रेंड्स। ये दोनों किनारे पे रहेगा। और यहाँ पे देखिए ला के इसको बंद कर देंगे तो पट्टी इस तरह से कंप्लीट हो जाएगी। और इसका धागा कट कर देंगे। और धागा जो है इसको पीछे की तरफ कर लेंगे फ्रेंड्स। और गोला देखिए हमारा बनके तैयार हो गया है। तो स्टार्टिंग में भी ये गोला था और लास्ट में भी हमने गोला बनाया है। ये दरवाजे में लगाने के लिए गोला हमने स्टार्टिंग में और लास्ट में भी बनाया है। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा यहाँ पे तोरण पट्टी बनके कंप्लीट हो गया है। और फ्रेंड्स अगर आपको बॉर्डर पसंद है तो आप दोनों किनारे पे बॉर्डर बना सकते हैं। डिज़ाइन पसंद आया हो फ्रेंड्स तो ढेर सारा लाइक दीजिएगा और शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों को ज़रूर, ताकि अच्छी डिज़ाइन सीख सकें। और कमेंट में भी बताइएगा कि डिज़ाइन आपको कैसा लगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नई डिज़ाइन के साथ। Thank you.